Hello everyone, how are you? कैसे हो आप? हम्म, उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। सो, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल RAJARSHEE CLASSES में। सो, आज मैं लेके आई हूँ थर्ड स्टैंडर्ड EVS का chapter number 4, our first school. तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलना और बेल बटन पर भी दबाना मत भूलना, जिससे कि आपको सारे नोटिफिकेशन जल्द से जल्द मिल जाएंगे।
This is our first school. We learn so many things when we come to school. जब हम स्कूल में आते हैं तो हम बहुत सारी चीज़ें जो है सीखते हैं। But do you know which is our first school? क्या आपको पता है कि हमारा पहला स्कूल क्या, uh, कौन सा होता है? So yes, it is our family. क्या है हमारा first school? What is our first school? Our first school is our family. ये क्वेश्चन है आपके लिए, which is our first school? So it is our family. We learn so many things from our family. So हम हमारे फैमिली में जो है बहुत सारी चीज़ें लर्न करते हैं, ठीक है। Much before we learn from anywhere else. बाहर से जो भी हम सीखते हैं उसके पहले जो है हम कहाँ पर सीखते हैं? हमारे फैमिली में। This is because we are so close to our family and that's why we are very close to our family. But we really never give it a thought. लेकिन हमारे मन में ये विचार कभी नहीं आता है कि हम फैमिली से बहुत कुछ चीज़ें सीखते हैं। Let us think about our family. Now we are think about our family and also talk about it. Okay, so listen here. Draw a paste of a picture of your family. यहाँ पे क्या करना है हमको, एक हमारे फैमिली का पिक्चर ड्रॉ करना है या फिर उसको पेस्ट कर लेना है, ठीक है। समझ में आ गया आपको? Next, who all are there in your family? आपके फैमिली में कितने लोग हैं? How many members are in your family? And write their names. अब यहाँ पे क्या करना है हमको, उनके नेम्स लिखने हैं। हम्म, जैसे मदर का नाम है सुमन, हम्म, तो यहाँ पे उसका नाम लिखना है। रिलेशंस क्या है? मदर है। हम्म, ब्रदर का नाम है हमारे राजेश। हम्म, राजेश। हम्म, तो क्या लिखना है, हमारा रिलेशन क्या है? ब्रदर। हम्म, तो यहाँ पे ब्रदर लिखना है। इस टाइप से यहाँ पे आपके घर में जितने भी लोग हैं, हाँ, उनके नाम लिखने हैं और उनका रिलेशन लिखना है। You understood that? Next, write the relationship between any two members of your family. अब हमको यहाँ पे क्या करना है, हम्म, आ, हमारे घर के टू मेंबर्स के नाम लिखने हैं और उनका रिलेशन क्या है यहाँ पर लिखना है। हम्म, जैसे, आ, सुमन लिखा मैंने, हम्म, एंड राधा, ठीक है, ये राधा, तो इनका रिलेशन क्या है? Mother and daughter, mother and and daughter. यहाँ पे डॉटर, ठीक है, मदर एंड डॉटर। हम्म, इसी तरह से जो है हमको यहाँ पे नाम लिखते जाने हैं अपने फैमिली मेम्बर्स के, हम्म, और उनका रिलेशन क्या है वो यहाँ पर लिखना है। You understood that? Next, what do your family members call you lovingly? आपको आपके फैमिली में किस नाम से पुकारा जाता है? हम्म, तो do you have a pet name? क्या आपको पेट नेम है? चिंटू पिंटू जैसे कोई पेट नेम है आपको? How do you call your family members? आपको क्या नाम से पुकारते हैं आपके घर के लोग? So look at the picture carefully. यहाँ पे नीचे जो है एक पिक्चर दिया हुआ है, आप देख रहे हो इसमें मदर है, फादर है, ग्रैंड मदर है, टू सिस्टर्स आर देयर. तो ये जो पिक्चर है आपने देखी, ठीक है। Next, is there any similarity between you and any other member? क्या आपके घर के आपके घर के जो भी मेंबर्स हैं उनमें कोई सिमिलैरिटी मिलती है अपने दूसरे मेंबर से? In the in this way you talk, walk, smile और इवन इन your look. क्या दिखने में आप सेम हो? घर के कोई मेंबर से आप बिल्कुल सेम दिखते हो? घर के मेंबर्स के जैसे बात करते हो आप, या फिर चलते हो उनके जैसे, या फिर उनके जैसे स्माइल है आपकी? तो ये सब बातें जो है विथ वोम एंड how. अब वो किसके साथ में आप का चेहरा मिलता है, या फिर आप उनके जैसे वॉक करते हो या उनके जैसे स्माइल करते हो, तो वो जो है आपको यहाँ पर लिखना है, ठीक है। हम्म, समझ में आया आपको? Let us now read about Anwari's family. अब ये जो दिख रहा है पिक्चर, ये अनवरी के फैमिली का पिक्चर है। वो क्या कर रहे हैं? हम्म, कपड़े धो रहे हैं, ठीक है। मतलब ये कौन सा काम करते हैं? धोबी का काम करते हैं। आपको समझ में आ गया? So let us now read about Anwari's family. The older member of Anwari's family work as a dhobi. अब इनके घर का ओल्डर जो जो भी मेंबर है वो कौन सा काम करता है? धोबी का काम करता है। हम्म, ठीक है। All the members of the family lend a hand in washing, drying and ironing of the cloth. घर के सभी मेंबर्स जो है फैमिली के, वो क्या काम करते हैं? वॉशिंग का, ड्राइंग का and drawing and ironing ironing. मतलब कपड़े धोने का, उसको सुखाने का और आयरनिंग मतलब प्रेस करने का, ये सब काम करते हैं। Anwari and her cousin Taufiq are also learning the work done by the family. Anwari और उसका कजिन का नाम क्या है? तौफीक। ये भी दोनों जो है अभी लर्न कर रहे हैं अपने फैमिली का वर्क, मतलब ये सीख रहे हैं, ठीक है। समझ में आ गया आपको? Is your family involve in any particular work? If yes what? अगर आपके फैमिली के मेंबर्स भी अगर कोई uh, ऐसे पर्टिकुलर वर्क में इन्वॉल्व हो तो आपको वो लिखना है कौन सा वर्क है एंड क्या करते हैं वो, ठीक है।
Next is, uh, do you help the family with the work? क्या आप फैमिली में जो भी वर्क चलता है उसमें हेल्प करते हो? हम्म, तो यहाँ पे आपको लिखना है yes I am help, uh, to my family with their work. Okay, next we learn many things from our family members. हम लोग जो है बहुत सारी चीज़ें हमारे फैमिली मेम्बर्स से सीखते रहते हैं। Anwari and her cousin learn cycling from the uncle. Anwari और, अ, जो उसका कजिन है तौफीक, उन्होंने क्या सीखा है? साइकिलिंग सीखी है अपने अंकल से। वैसे ही आप भी बहुत सारी चीज़ें सीखते हो अपने, अ, अ, पेरेंट्स से, ओके, या फिर अपने कजिन मेम्बर से, या फिर, अ, अपने रिलेटिव्स से। You also learn many things from your family. What and from whom. तो आप भी जो है जो भी बातें फैमिली मेम्बर से या किसी भी अपने रिलेटिव से सीखते हो तो वो क्या सीखा है आपने, what and from वोन, वोम यानी किससे सीखा है, ठीक है, यहाँ पे ये किससे सीखा है ये आपको बताना है, ठीक है। Next, how anyone learn anything from you? Has anyone learn anything from you? क्या आपसे किसी ने कुछ सीखा है? हम्म, ये भी आपको बताना है। हम्म, okay, next, think and write. When I am sad I go to my, किसके पास जाते हो जब आप सैड होते हो, बहुत ज़्यादा सैड हो जाते हो तो आप किसके पास जाते हो? हम्म, बताओ आप। मैं अपने कजिन के पास जाता हूँ। हम्म, तो मैं कहाँ पे जा रहा हूँ? अपने कजिन के पास। When I want to know about the past I go to my, यहाँ पे हम कजिन लिख लेते हैं, कजिन, ओके। और when I want to know about the past I go to my, अगर मुझे मेरे पास्ट के बारे में जानना है तो मैं किसके पास जाऊंगी? हम्म, आप किसके पास जाओगे वो आपको लिखना है यहाँ पे। हम्म, तो न, मैं अपने ग्रैंड पेरेंट्स के पास जाती हूँ, ठीक है, हम्म, मेरे जो ग्रैंड पेरेंट्स हैं उनके पास जाती हूँ। तो आप किन के पास जाते हो, मदर के पास में या फादर के पास में या किसके पास, वो आपको यहाँ पे लिखना है। When I want to share my secrets I go to my, I am going to friend. तो जब मुझे मेरा शेयर, सीक्रेट शेयर करना है किसी के साथ में तो मैं अपने फ्रेंड्स के पास में जाती हूँ। ओके, तो आप किसके पास में जाते हो वो आपको यहाँ पे लिखना है। When I do something wrong I go to my, अगर मैं कुछ रॉन्ग करता हूँ, हम्म, तो गलत करता हूँ, रॉन्ग करना यानी गलत करना, तो मैं किसके पास जाती हूँ? हम्म, मैं जाती हूँ अपने मदर के पास में या फिर टीचर के पास में। ओके, किसके पास में? मदर या फिर टीचर के पास में। आप किसके पास में जाते हो अगर कुछ गलत करते हो तो वो आपको यहाँ पर लिखना है। You understood that? Next, everyone removes their shoes before entering the house. सभी लोग क्या करते हैं?
जब घर में आते हैं तो अपने शूज़ जो है वो रिमूव करते हैं। कहाँ पे? अपने घर के बिल्कुल दरवाजे के पास में। This is the practice in Surekha's family. यही सब प्रैक्टिस जो है यही सुरेखा के फैमिली में भी आ, होती है। मतलब सुरेखा के फैमिली में कोई भी आता है घर में तो वो क्या करते हैं, शूज़ रिमूव करते हैं बाहर। Some of the Surekha's friends enter her house without removing their shoes. लेकिन सुरेखा के घर में जो है कुछ मेहमान आए हैं तो वो क्या कर रहे हैं, विदाउट रिमूविंग शूज़ वो अंदर आ रहे हैं। Surekha's grandmother gets angry at that. और सुरेखा की जो ग्रैंड मदर है वो बहुत ज़्यादा गुस्सा होती है। ओके, आपके भी मम्मी पापा गुस्सा हो जाएंगे अगर ऐसा पूरा अगर घर क्लीन है और कोई ऐसे शूज़ पहन के बिना रिमूव करके आते हैं तो, है कि नहीं? Are there any particular practice followed by your family? क्या ऐसा, ऐसी कोई अच्छी बातें, अच्छी जो आदतें हैं वो आपके घर में भी फॉलो करते हैं? What are those? तो वो जो आदतें हैं वो आपको यहाँ पर लिखना है, ठीक है? आए ध्यान में आपके? जैसे कि keep the cloth in a proper place, और फिर बाद में बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो हम आपको यहाँ पर आप लिख सकते हो। अपने यूनिफॉर्म जो है वो बराबर से अपने प्रॉपर प्लेस में रखना, शूज़ को अपने प्रॉपर प्लेस में रखना, तो मम्मी की डेली हेल्प करना, that is a very good things that we done in our home. Okay. So which practices you and your family do to keep your house and the surrounding clean? ऐसी कौन सी आदतें हैं जो ऐसी कौन सी आदतें हैं जो आप, आपकी फैमिली जो है अपने घर में अप्लाई करती है, ओके, और जो अपना सराउंडिंग जो है वो क्लीन रखती है, तो वो आपको लिखना है, ठीक है। Does any members of your family have any particular habits like laughing loudly या singing when they are happy? ऐसी कोई आदतें आपके घर में हैं जो जब वो बहुत खुश होते हैं तो बहुत ज़्यादा लाउडली हंसते हैं या फिर गाने जोर जोर से गाते हैं वगैरह, तो ये आपको बताना है, लिखना है अपने नोटबुक में, ठीक है। How do you show respect to elder in your family? आपके घर के जो भी एल्डर मेंबर्स होते हैं कैसा रिस्पेक्ट बताते हो आप उनके साथ में, तो वो भी आपको जो है लिखना है, ठीक है। समझ में आया यहाँ पे? Look around to see how other shows respect. और आजू बाजू के लोगों को भी देखना है, अपने आजू बाजू के घर के फैमिली मेम्बर्स को भी देखना है कि वो कैसे एक मेक को रिस्पेक्ट देते हैं। When the old were young, When the old were youngs, ask any older members of your family to tell a funny incidents of her or his childhood. अपने घर के जो फनी अपने ओल्डर मेंबर्स होते हैं हम्म, उनसे हमको क्या पूछना है कि कौन सा फनी इंसिडेंट है जो मेरे साथ में बचपन में हुआ था, चाइल्डहुड में हुआ था, हम्म, वो पूछना है और वो जो है आपको हो सके तो लिख लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा लेसन जो है ख़त्म हो रहा है।